कच्चुआ और गिद एक घने जंगल के बीचों बीच एक बड़ा सा तालाब था जिसमें एक कच्चुआ रहता था उसे आस्मान में पंच्चियों की तरह उड़ने की बड़ी इच्छा थी हर समय वह आस्मान में उड़ने की तरकीब सोचता रहता जंगल के सभी पक्षी उसी तालाब से अपनी प्यास पुझाते थे और फिर आस्मान में उड़ जाते यह सब देख कच्चुए की भी बहुत इच्छा होती कि वो भी आस्मान में उड़ सके पंची आस्मान में उड़ते हुए कितने प्यारे लगते हैं आस्मान में उड़ने में कितना मज़ा आता होगा ना सफेद बादल, खुला आस्मान, पंखों को खोल कर उड़ना कितना मज़िदार होगा ना कच्छुआ उड़ने के लिए बेचैन होने लगा उसे समझ नहीं आ रहा था कि वो कैसे उड़े दिन प्रती दिन कच्छुई की यह इच्छा बढ़ती ही जा रही थी एक दिन जब तालाब के खिनारे एक गित पानी पीने पहुचा तो कच्छुई को उड़ने का एक समाधान सुझा गित भाई गित भाई आप कैसे हो मैं बिलकुल ठीक हूँ तुम कैसे हो कच्छुई आज तालाब से बाहर घुम रहे हो हाँ गित भाई आप से बस कुछ बात करना चाहता था आप तो बड़े बलवान भी है क्या बात है आज बड़ा मक्खन मार रहे हो इस काम है क्या वो मेरी मेरी एक इच्छा है जो जो केवल आप फिर पूरा कर सकते हैं भाई इच्छा वो क्या है बताओ मैं तुम्हारी क्या मर्दद कर सकता हूँ उपित भाई मुझे आस्मान की सेर करनी है आप ही मेरी इच्छा पूरी कर सकते हैं मैं वो कैसे और तुम्हारे तो पंक भी नहीं है इसलिए तुम आस्मान में नहीं उर सकते समझे आरे भाई आप अपने बड़े बड़े पंजों में मुझे फसा लीजिए और उपर आस्मान में ले जाकर आस्मान में छोड़ दीजिए मैं भी उड़ने लगूँगा धर्टी का नजारा देखना चाहता हूँ भाई प्लीज मेरे लिए ऐसा करो न देखो तुम गल्टी कर रहे हो तुम्हारे पंक नहीं है तुम उड़ नहीं सकते इससे तुम्हारी जान को खतरा हो सकता है समझे कुछ नहीं होगा मैं जैसा कहता हूँ बस आप वैसा ही करते जाए भाई ठीक है जैसी तुम्हारी मर्जी कच्छ्वे की इच्छा पूरी करने के लिए गितने कच्छ्वे को अपने पण्जो में फसाकर आस्मान में सैश शुरूँ की और इस तरह कच्छ्वे का आस्मान में उन्ने का सपना पूरा हो गया अरे वाह मसा आ गया यहां से नजारा कितना खुम्सूरत है बादल भी हमारे कितने करीब है बस आप थोड़ा और उपर जागर अपनी पकर ढीली कर दीजिए गित भाई फिर मैं भी आज़्वान में उड़ने लगूंगा देखो मैं तुम्हें फिर समझा रहा हूं इससे तुम्हारी जान जा सकती है आप बस अपनी पकर ढीली कर दीजिए और बाकिसम मुझ पर छोड़ दीजिए घबराईए मत फिर देखो मैं कैसे उड़ता हूं मुझे कुछ नहीं होगा गिद के लाग समझाने पर भी कच्छवा नहीं माना गिद ने ऊपर जाकर अपनी पकर ठीली कर दी और कच्छवा नीचे गिरने लगा अरे वाह मजा गया मैं भी उड़ने लगा बहुत मजा आ रहा है अरे अरे ये क्या ये क्या मैं तो गिर रहा हूँ अरे कित भाई बचाओ बचाओ मुझे बचाओ वही हुआ जो कितने सोचा था कच्छुआ बेना पंखों के भला कैसे उड़ता अरे ये मैंने क्या किया गित भाई ने मुझे कितना समझाया था पर मैंने उनकी एक न मानी है वह तो अच्छा है कि मैं अपने इस कवर्च की वज़े से बच गया वरना आज मैं मर ही जाता इस तरह कच्छुए को अपनी गल्ती का एहसास हुआ उसने इस बार बहुत बड़ी गलती की थी लेकिन आगे से ना करने की कसम उठा ली मूर्ख लोमर एक जंगल में जंगु नाम का लोमर रहता था उसे चुरा चुरा कर खाना खाना बहुत बसंद था वह बहुत जूट भी बोलता था रोज वह किसी ना किसी जानवर को उल्लू बनाता इसी तरह एक दिन वह खाने की तलाश में चला मैं तो रोज रोज इस जंगल का खाना खाकर परिशान हो चुका हूँ अब मुझे कुछ मज़ेतार खाना ढूनना होगा कुछ मीठा ढूनता हूँ जलो आज गन्ना खाऊंगा जैसे ही वहलोमर गन्ना खाने के लिए गन्ने के खेत पर पहुँचा अरे वाँ यहां तो बहुत से ताजा और रसीले गन्ने हैं आज मैं खूब सारे गन्ने खाऊंगा खेतों को हिलते हुए देखकर वहां बैठे किसानों को समझा गया कि यहां जरूर कुछ कड़बड है अरे देखो रामू देखो तुम्हारे खेत में कोई जोरी कर रहा है अरे जोरी कहीं है वही लोमर तो नहीं जो पिछली बार भी गन्ने चुरा कर भाग गया था आज तो मैं उसे पकड़ कर ही दम लूँगा और बहुत मजा चखाऊंगा चंगू अपनी जान बचा कर वहां से दूर भाग गया अरे अरे भागो भागो अरे भागो यह किसान मुझे मार ही डालेगा अरे भागो भागते भागते वहां रंग रेज के नीले रंग में टूप गया अरे अब यह क्या हो गया यहां मेरा शरीर नीले रंग का कैसे हो गया मैं तो भूत जैसा लग रहा हूँ अब चंगू का पूरा शरी नीला पड़ चुका था वैसे मैं अपने इस रंग से बाकी जानवरों को उल्लू बनाता हूँ और उन्हें डराता हूँ बड़ा मजाएगा ये कैसा जानवर है? अरे ये कौन है? इसे तो हमने पहले कभी नहीं देखा आज से मैं इस जंगल का राजा हूँ पर आप आए कहां से है? आपका रंग इतना नीला क्यों है? मैं यहाँ भगवान की कहने पर आया हूँ नीले आसमान से इसलिए तो मेरा रंग नीला है तो क्या आप भगवान की दूट है? हमारे लिए क्या संदेश लाए है? भगवान ने मुझे आपके राजा के रूप में भेजा है वो चाहते हैं आप सब मेरी सेवा करें ताकि आपका भला हो मैं सभी संकटों से आपको बचाने की ताकत लेकर आया हूँ अब मैं आप सब का रक्षक हूँ सभी जानवर राजा जी, राजा जी की जय जय कार करने लगे राजा की जय हो अपने आगे पीछे सभी जानवरों को देखकर चंगू खुशी से फूला नहीं समा रहा था जानवरों ने भी खूब उच्सव मनाया, राजा का बहुत सम्मान किया वाह वाह वाह, बहुत ही अच्छा अचानक वहाँ पर बहुत सी लोमणिया आ गई और राजा का स्वागत करने लगी उन्हें देखकर चंगू बहुत खुश हुआ चंगू इतना खुश था कि वह भी उनके साथ गारा गाने लगा और भूल गया कि उसका रंग बदल चुका है जैसे ही सभी जानवरों ने चंगू की आवाज सुनी वे पहचान गए कि यह तो एक लोमण है अरे यह क्या यह तो चंगू लोमण है हाँ अरे यह तो वही है इसे तो सबक सिखाना पड़ेगा यह तो हमें बहुत परिशान करता है नहीं नहीं गलत मत समझो मैं तो बस मजाग कर रहा था अब मैं कभी ऐसा नहीं करूँगा मुझे शमा कर दो छोड़ दो भगवान के लिए मुझे जाने दो अब मैं ऐसा कभी नहीं करूँगा आज के बाद किसी को भी उल्लू नहीं बनाऊंगा छोड़ दो कर दो कर दो